चैनल में और आज आपको बहुत बड़ी सूचना देने जा रहा हूँ। ये इम्पोर्टेंट सूचना है आपके लिए और ये आपके लिए ही है, क्योंकि कारण ये है कि आप लोग सभी PGT, TGT, साइंस और बाकी सब्जेक्ट की तैयारी भी कर रहे हैं और इन सभी तैयारियों में ये जानकारी अगर आप तक पहुंच जाती है तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी, अलर्ट आपके लिए हो जाएगा और ये अलर्ट आपके लिए बहुत ही फ़ायदा करेगा, क्योंकि कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो आप तक नहीं पहुँच पाती हैं वो अगर पहुँचेंगी तो आप ऑलरेडी पहले से अलर्ट हो जाएंगे कि नहीं साहब मुझे तैयारी करनी है, तैयारी करने का समय है, क्योंकि अगर वक्त से पहले आंखें खुल जाएं तो ये इंसान के जीवन के भविष्य को भी बदल देती हैं। तो इन्हीं बातों के साथ मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं, तो पूरी वीडियो को देखते रहिएगा, बिल्कुल एक भी सेकंड के लिए मिस नहीं करिएगा, क्योंकि ये जानकारी अगर आपने जुटा ली तो आप आने वाले समय में, आने वाले टाइम में जो अपनी तैयारी का, जो आपने स्ट्रेटजी तैयार कर रखी है कि नहीं साहब कब तैयारी शुरू करेंगे और कब नहीं शुरू करेंगे, इसका असमंजस सब खत्म हो जाएगा। तो इसलिए मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपको करना क्या है। देखिए, जैसा कि हम लोगों तक जानकारी पहुंची, जैसा कि पूरे सभी कॉलेजों से डिमांड मांगी गई है कि भाई अधियाचन भेजिए, और अधियाचन जब चयन बोर्ड मांगने लगता है 2022, यानी ये जानकारी दी गई है कि 3 दिसंबर से 12 दिसंबर के बीच में जो अधियाचन, जो वैकेंसीज, अधियाचन मतलब जो वैकेंसीज होती हैं, वो वैकेंसीज की पूरी जानकारी चयन बोर्ड जुटाना शुरू कर रहा है। इसका एक आधिकारिक पत्र भी जारी किया जा चुका है और ये पत्र ये सूचित करता है, ये पत्र ये इंडिकेशन भी देता है। हालांकि ऐसा कोई चीज़ नहीं बताई कि नहीं वैकेंसी निकालेंगे, लेकिन जब जानकारी चयन बोर्ड जुटाना शुरू कर दे तो समझ लीजिए कि कोई तो बात, भाई जानकारी किसी को क्यों चाहिए? अगर आपके यहाँ वैकेंसी है, इसकी वैकेंसी की information चयन, क्योंकि चयन बोर्ड तो वही वैकेंसी अलॉट करेगा जो वैकेंसी वहां पर होंगी। जैसे कॉलेज का जब आपको अलॉटमेंट होता है तो कॉलेज के अलॉटमेंट इस बिहाफ पे होता है, इस बेस पे होता है कि उस पर्टिकुलर कॉलेज में कौन सी जगह खाली है। ये जब जानकारी चयन बोर्ड को मिल जाती है तो चयन बोर्ड उसी हिसाब से आप तक जानकारी पहुंचा देता है। जब आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो देखा होगा कि एक पर्टिकुलर जिला दिखाता है, उस जिला में इतने कॉलेजों में इस सब्जेक्ट की इतनी वैकेंसी इस कैटेगरी की खाली है। तो ये वैकेंसी की जानकारी कैसे मिलती है? ये वैकेंसी की जानकारी चयन बोर्ड डीआईएस ऑफिस के थ्रू कॉलेज से कलेक्शन करवाता है, ये पहले तो जान लीजिए। तो वो काम शुरू कर दिया गया है और उस काम के लिए डेट भी आपने अगर गूगल पे भी ध्यान दिया होगा तो उस पर क्रोम पे जा करके देखिए तो नीचे notification पे लगातार आ रहा है कि 3 दिसंबर से लेकर के जो 12 दिसंबर तक है उसके बीच में जो ऑनलाइन पोर्टल है चयन बोर्ड का, उस पर जानकारी देनी है। तो इस चीज़ को मैं आपको बाई मतलब दिखा भी दूंगा कि देखिएगा किस तरीके से notification निकला हुआ है, कि वो notification मतलब vacancies का notification नहीं, जो एक आधिकारिक पत्र निकला हुआ है वो आधिकारिक पत्र ये जानकारी दे रहा है, ये जानकारी जुटा रहा है कि आखिरकार वैकेंसी जो है वो कितनी है। अब हम मुझे इस सिंपल सी बात बताइए कि आखिरकार आप अगर कोई चीज़ कलेक्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब है कोई आगे तो इंडिकेशन होगा। आप अपने घर पे अगर लिंटर डाल रहे हैं, तो छत छत सही कर रहे हैं अपना घर, तो इसका मतलब आपको आभास होने वाला है कि बरसात होने वाली है। तो सिंपल सी बात समझ लीजिए कि चयन बोर्ड अगर ये सब चीज़ें जुटा रहा है तो चयन बोर्ड इसलिए जुटा रहा है क्योंकि वो आने वाले समय में वैकेंसी अनाउंस करने के मूड में है। ये यहाँ से अनुमान लगाया जा रहा है, ये यहीं से जानकारी लोगों का जो एक्सपर्ट हैं और जो इस चीज़ के मर्मज्ञ लोग हैं वो ये बता रहे हैं कि ये जानकारी सिर्फ इसीलिए जुटाई जा रही क्योंकि अब जल्दी से जल्दी TGT साइंस, PGT साइंस, बाकी और सब्जेक्ट ज्योग्राफी, भूगोल, हिंदी, जो भी है आपका इतिहास, संस्कृत, जो भी सब्जेक्ट है उन सभी की वैकेंसीज जितनी जितनी जहाँ जहाँ है वो सब हमें दे दीजिए और हम आपके लिए वैकेंसी का अनाउंसमेंट करेंगे, ऐसा मेरा अनुमान है। इन इस लेटर को देखकर मुझे ये अनुमान लगा। अगर आपको ये देखना चाहते हैं कि पर जूम करके आप देख लीजिए, देखिए ये लेटर मैंने यहाँ पर डाल दिया है। ये लेटर लगातार आपको फिर ब्लिंक करता रहेगा और यहाँ पर मैं आपको इसके कुछ मुख्य बिंदु भी बताए दे रहा हूँ। इसके मुख्य बिंदु जरा ये है, देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है बाकायदा तीन दिसंबर से, आप इसको पढ़ भी सकते हैं, तीन दिसंबर से शुरुआत की गई है। तो ये जो कलेक्शन है वो कलेक्शन आप देख सकते हैं, इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप अलर्ट हो जाए। मैं आपको इसलिए जानकारी दे रहा हूँ क्योंकि आप अलर्ट हो जाए, और अगर आप अभी से अलर्ट नहीं हुए तो आने वाले दो तीन महीनों के अंदर जो आप तैयारी के लिए चाहे पूरी ताकत लगा देना, दो महीने, अरे यार सिंपल सी बात है, जब बारहवीं क्लास का बच्चा दो साल पढ़ता है, ग्यारह पढ़ता है, बारह पढ़ता है, उसके बाद भी परसेंटेज नाइन्टी पर पहुंचने में मुश्किल पड़ जाती है, उसको तैयारी पूरी करनी पड़ती, पूरे साल ताकत लगाता है। तो आप भी तो PGT chemistry के एक स्टूडेंट तो ही हो, आप PGT chemistry के एक कैंडिडेट तो ही हो। तुम टीचर होगे तो बच्चों के लिए होगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप जो है वो एक अध्यापक हैं तो अपने बच्चों के लिए हैं, लेकिन चयन बोर्ड के लिए you are only the student, you are only the candidate, nothing else. इसके अलावा आप कुछ नहीं है। तो अगर आप अपने आप को अध्यापक मानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये वहाँ तक रखिए जहाँ तक स्टूडेंट है। लेकिन अगर आप पीजीटी में सेलेक्ट होना चाहते हैं, पीजीटी में अपना सिलेक्शन चाहते हैं, तो एक बार अपने आप को स्टूडेंट कह दीजिए तो आप हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट हो जाएंगे। उसका कारण है कि इंसान तब तक सीखता है जब तक उसके मन में ये रहता है कि मैं एक क्या हूँ, मैं एक विद्यार्थी हूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैं शिक्षक नहीं हूँ। और जब वो अपने आप को शिक्षक समझने लगता है तो फिर उसके सीखने की क्षमताएं कम हो जाती हैं। ये आप भी जानते हैं कि, कि आप वेल क्वालिफाइड, वेल एजुकेटेड सभी लोग हैं, यहाँ पर मुझे ये सब बातें बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी क्या होता है कि हनुमान जी को भी जगाने के लिए उनकी ताकत उनके अंदर बहुत थी, इस बात को बताने के लिए जो है वो एक इंसान की ज़रूरत हुई थी। ये भी आप जान रहे हैं, अच्छे से जान रहे हैं कि भाई जामवंत ने बताया कि नहीं भाई तुम्हारी टीम में एक ऐसा आदमी है जो ये काम कर सकता है।
तो फिर आपको भी तो जगाने के लिए ज़रूरत है ना किसी ना किसी की। तो मैं फिर सिर्फ यही काम कर रहा हूँ कि आपको जगा दूँ कि आप एक बार स्टूडेंट बन जाइए, एक बार कैंडिडेट बन जाइए, तैयारी कर लीजिए। तैयारी आप किसी भी माध्यम से करिए, इसका कोई मैटर नहीं, लेकिन तैयारी ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि समझ में आ गया होगा कि आखिरकार आपको करना क्या है। तो आपको क्या करना है, आपको अपनी तैयारी को, चाहे वो TGT chemistry के स्टूडेंट हो और चाहे वो PGT chemistry के स्टूडेंट हो, अगर आप मेरे चैनल पर बने रहेंगे तो जैसा कि मैंने शुरुआत की है मूल कंसेप्ट से लेकर के, यानी कि मैंने बिल्कुल बेसिक्स ऑफ chemistry से लेकर के चला हूँ और एक एक पॉइंट बता रहा हूँ, छोटा छोटा पॉइंट भी आप तक पहुँचा रहा हूँ, क्योंकि वो पॉइंट आपकी कौन सा, क्योंकि क्या होता है कि एग्ज़ाम में कौन सा लाइन, कौन सा टॉपिक, कौन सा पॉइंट क्वेश्चन बन के आ जाएगा और किस फॉर्म में आ जाएगा, ना तो आप जानते हो ना ही हम जानते हैं। तो इसलिए हम लोगों को बिल्कुल बेसिक से लेकर के चलना है और आखिर तक जितने भी हाईएस्ट टॉपिक हैं उन तक हमें पहुंचना है। तो लगातार मैं आपको वीडियोस देता रहता हूं यूट्यूब पर, यानी मेरे चैनल पर ऑनलाइन chemistry क्लासेस जो PGT का प्लेटफॉर्म है, इसके थ्रू मैं आपको बहुत सारी डिटेल बताता रहता हूँ। तो इन डिटेल्स के थ्रू अगर आप पढ़ाई करते हैं या आप किसी भी माध्यम से पढ़ाई करते हैं, लेकिन आप अपनी तैयारी शुरू कर दिए, उस तैयारी में कोई समझौता मत करिए, क्योंकि ये समझौता आपके लिए बहुत नुकसानदायक हो जाएगा। अगर आप समझौता करेंगे तो आप समझौता बिल्कुल नहीं करिए। आज से ही, अभी से ही तैयारी पर लग जाइए, क्योंकि notification आने के तुरंत बाद एग्ज़ाम शुरू हो जाता है और एग्ज़ाम में बहुत समय लंबा नहीं देते हैं। फॉर्म भरने के बाद मुश्किल से हार्डली जो है वो दो एक महीने का समय मिलता है और एक दो महीने में इतना ब्रॉड जो सिलेबस है, इतना ब्रॉड सिलेबस, वो ब्रॉड सिलेबस आप नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए अभी से तैयारी करेंगे, छोटे-छोटे टॉपिक्स अभी क्लियर कर देंगे, बाद में जितने भी टफ टॉपिक्स हैं उनको डिस्कशन कर लेंगे। उसके बाद प्रैक्टिस पेपर लगातार 100-200 क्वेश्चन पर डे की प्रैक्टिस करवा देंगे आपको। उन्हीं पर डे की प्रैक्टिस से आप मान लीजिए कि सिलेक्शन 100% हो जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर जाएंगे तो आपको ज़रूर ये पता लग रहा होगा वहाँ से कि बहुत सारे कैंडिडेट जो ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं, उन्होंने सिलेक्शन पा लिया है। और अगर आपको ये जानकारी नहीं है तो मैं आपको मैसेजेस के थ्रू ये बता दूंगा कि कौन-कौन लोग सेलेक्ट हुए हैं। उन्होंने मैसेज करके मुझको information दी है कि नहीं सर, मुझे ये कॉलेज मिल गया है, मैं यहाँ सेलेक्ट हो गया हूँ। पढ़ाई उन्होंने की है, गाइडेंस दिया है बस मैंने, बाकी और कोई बात नहीं कि तैयारी आप ही करेंगे, मेहनत आपको ही करना है। लेकिन क्या होता है कि एक गाइडेंस, प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत होती है और अगर वो गाइडेंस इंसान को मिल जाता है तो उसकी मेहनत सफल डायरेक्शन में चली जाती है। तो यही जानकारी देना चाह रहा था कि जो आप तक जो जानकारी न पहुंच पाए वो इसलिए पहुंच जाए क्योंकि आप ऑलरेडी अलर्ट हो जाए, और अगर आप अलर्ट होंगे तो फिर आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे ढंग से हो जाएगी। Thank you.